Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. Hopefully you all are doing good. So students unit 8 energy के आज के हमारे टॉपिक्स हैं water power and tidal and wave power. Water power जो टॉपिक है वो आपके बुक के पेज नंबर 86 पे है and tidal and wave power जो टॉपिक है वो आपकी बुक के पेज नंबर 87 पे है। इन साथ में एक्सरसाइज क्वेश्चन नंबर 14 करेंगे। वाटर पावर मीन्स वाटर की जो Energy है और वो कहाँ से आती है? वाटर फ्लो की वजह से जो इसमें Energy आती है उसको क्या हम कहते हैं वाटर पावर। सो डैम्स में क्या किया जाता है? Energy is obtained due to water flow. Water के फ्लो की वजह से जो Energy आती है उसको इस्तेमाल किया जाता है to generate electricity. So fifth of all the electricity, जो भी हमारे पास इलेक्ट्रिसिटी आती है उसका जो फिफ्थ पार्ट है वो हमारे पास डैम्स से आती है। डैम्स में जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जाती है by using water flow. So water flow down hill, dams में क्या किया जाता है कि वाटर को स्टोर किया जाता है। वाटर रिजर्वियर होता है एक। रिजर्वियर मीन्स वाटर को स्टोर करने के लिए बहुत बड़ा एक एरिया होता है, वहाँ पे वाटर को स्टोर किया जाता है। एंड then इस तरह से water flow down hill, down hill water की फ्लो करवाई जाती है। इस तरह से ऊपर इस पानी आ रहा है तो ये डाउन हिल फ्लो करता है। अब ये जो यहाँ पे ये एरिया जहाँ से वाटर फ्लो करते हुए नीचे जाता है तो यहाँ पे टर्बाइन सेट किए होते हैं। जब पानी यहाँ से नीचे की तरफ जाता है तो टर्बाइंस यहाँ से रोटेट करते हैं, क्योंकि पानी ऊपर से जब फ्लो करके नीचे आता है तो यहाँ से टर्बाइन जब रोटेट करते हैं तो ये टर्बाइंस आगे से जनरेटर्स के साथ अटैच होते हैं। टर्बाइंस मूव करते हैं, जनरेटर्स वहाँ से रन करते हैं। जनरेटर्स जब रन करते हैं तो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जाती है और क्योंकि ये इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जा रही है वाटर फ्लो की वजह से, पानी के इस्तेमाल की वजह से, तो इसको हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर कहते हैं। हाइड्रो का जो वर्ड है वो पानी के लिए इस्तेमाल किया जाता है, it means water. So hydro electric power जो है वो वाटर फ्लो की वजह से जनरेट की जाती है और ये काम डैम्स में किया जाता है। सो रिजर्वियर या इसको आर्टिफिशियल लेक भी कहा जाता है, जो कि डैम्स में जो वाटर स्टोर किया जाता है जिस एरिया में, उसको वाटर रिजर्वियर कहा जाता है। Water for use in homes, ये हमारे पास वाटर प्रोवाइड करता है to use in homes, factories वगैरह में इस पानी को इस्तेमाल हम कर सकते हैं। And to irrigate crops, crops वगैरह, खेत वगैरह की तरफ जो पानी भेजा जाता है उसके लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फ़िश फार्मिंग के लिए भी, जैसे कि चिकन्स वगैरह का फार्म्स होता है, पोल्ट्री फार्म्स होते हैं जहाँ पे चिकन्स वगैरह की फार्मिंग की जाती है। इसी तरह से फ़िश फार्मिंग के लिए भी लार्ज वाटर रिजर्वियर चाहिए होता है, ऐसी जगह चाहिए होती है जहाँ पे पानी मौजूद हो, तो उस पानी में हम फ़िश वगैरह जो है वो ग्रो करवा सकते हैं। सो फ़िश फार्मिंग के लिए इस पानी का इस्तेमाल किया जा सकता है, इस रिजर्वियर को इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके डिसएडवांटेजेस क्या हैं कि they are expensive to build, dams बनाने के लिए बहुत ज़्यादा ख़र्चा चाहिए होता है।
And they cause problems for water life. इसके अलावा वाटर लाइफ मीन्स जो पानी में रहने वाले प्लांट्स, एनिमल्स वगैरह हैं, उसके लिए प्रॉब्लम्स कॉज करते हैं। जब पानी को हम एक साइड पे स्टोर करके रखते हैं एंड then down हिल जो उसका फ्लो करवा रहे होते हैं, वहाँ पे टर्बाइंस वगैरह होते हैं, तो वाटर लाइफ के लिए भी ये प्रॉब्लम कॉज करते हैं। And when the reservoir overflow, ये जो रिजर्वेयर जहाँ पे पानी हमने स्टोर किया जाता किया होता है डैम्स में, अगर वो बहुत ज़्यादा भर जाते हैं, उसमें पानी की बहुत ज़्यादा लेवल जो है उसका हाई हो जाता है, तो उससे फ्लड्स के, सैलाब के चांसेस होते हैं और सैलाब आ जाते हैं। तो उस डैम्स के आसपास जो भी एरिया होता है वहाँ पे फ्लड आ जाता है। ओवर लॉन्ग टाइम, ज़्यादा टाइम गुजरने, जैसे जैसे टाइम गुजरता है तो जो डैम का पानी होता है अगर उसमें मड वगैरह कोई प्रेजेंट है तो वो मड जो है वो नीचे सेटल डाउन होती रहती है, होती रहती है और टाइम गुजरने के साथ साथ क्या होता है, it makes it useless. So ये मड की वजह से वो यूजलेस हो जाता है पानी। नेक्स्ट है tidal and wave power. Tides और वेव्स जो रिवर्स के अक्रॉस प्रोड्यूस होती हैं, जो लहरें प्रोड्यूस होती हैं, they are this is the under used. Under used means कि इसका ज़्यादातर इस्तेमाल नहीं की जाता, किया जाता, बहुत कम इस्तेमाल किया जाता है इसका। And is a clean source of energy. Clean source means कि ये पोल्यूशन नहीं कॉज करता, इसलिए ये क्लीन सोर्स है एनर्जी का। और टाइडल एंड वेव पावर जो है ये ओशियंस एंड सीज से हम यूज़ कर सकते हैं। ओशियंस और जो समंदर का पानी है वहाँ पे जो लहरें प्रोड्यूस होती हैं, वेव्स या टाइड्स प्रोड्यूस होती हैं, उसको हम इस्तेमाल करके पावर जनरेट कर सकते हैं। So there are very few power stations, tidal power stations बहुत कम है, like across river Rance in northern France, at Annapolis Royal in Nova, Canada, South Korea. तो बहुत कम जगहों पे टाइडल पावर स्टेशंस बनाए गए हैं, क्योंकि इनको ये जो स्टेशंस होते हैं ये अक्रॉस जो माउथ ऑफ रिवर है वहाँ उसके अक्रॉस इसको बिल्डअप किया जाता है इन टाइडल पावर स्टेशंस को, ऐसी जगह पे जहाँ पे टाइड्स और वेव्स प्रोड्यूस होती हैं। अब होता क्या है इसमें, इन पावर स्टेशंस में जब टाइड फ्लो करती है, लहर आती है रिवर्स की तरफ, समंदर वाली साइड पे, दरिया वाली साइड पे जब रिवर टाइड्स प्रोड्यूस होती हैं, फ्लो करती हैं टाइड्स इन टू द रिवर, तो वहाँ पे जो टर्बाइंस इस तरह से सेट होते हैं कि टर्बाइंस एक डायरेक्शन में मूव करते हैं। फॉर एग्जांपल टर्बाइंस एक साइड पे सब के सब मूव करें, टर्बाइन सब मूव तो करें, तो टर्बाइन जब मूव करते हैं, टर्न करते हैं, तो उससे जनरेटर्स भी रन होते हैं और इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है। और जब ये टाइड फॉल करते हैं वापस, उससे क्या होता है, पानी बाहर की तरफ आता है and turbines turn in the other direction. अब टर्बाइंस पहले किसी और डायरेक्शन में मूव कर रहे थे, अब पानी वापस आ रहा है तो टर्बाइंस की डायरेक्शन चेंज हो रही है। फॉर एग्जांपल टर्बाइंस इस साइड पे मूव कर रहा था तो अब दूसरी साइड पे मूव करना शुरू कर देगा। पानी यहाँ से फ्लो करते हुए इस तरफ अगर आ रहा था, फॉर एग्जांपल ये रिवर है इस साइड पे, ये रिवर है और ये टर्बाइन सेट किए हैं। यहाँ से पानी जब वेव आती है इस साइड पे रिवर्स की तरफ आती है तो ये टर्बाइंस के ऊपर से गुजरती हैं, तो ये टर्बाइंस इस तरफ रोटेट करना शुरू कर देते हैं। अब ये टाइड जब फॉल करती है वापस पानी पीछे की तरफ जाएगा तो उससे क्या होगा, यहाँ से पानी जब इस तरफ आएगा तो ये टर्बाइंस इस तरफ रोटेट करना शुरू कर देंगे। लेकिन टर्बाइंस दोनों केसेस में रोटेट कर रहे हैं, टर्न कर रहे हैं, तो जब भी टर्बाइंस टर्न करेंगे, रोटेट करेंगे, तो उससे जनरेटर्स चलेंगे और जनरेटर्स के चलने से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी। तो दोनों ही केसेस में टाइड जब रिवर की तरफ फ्लो करे, जो लहरें समन-, दरिया की तरफ जाती हैं या फिर लहर वापस आती है, पानी जब, अ, टाइड फॉल करती है, तो दोनों ही केसेस में टर्बाइंस रन करती हैं और इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है। अब इसके ड्रॉबैक्स क्या हैं कि एक्सपेंसिव है, इसको बनाने के लिए बहुत ज़्यादा खर्चा चाहिए होता है। It affects the water flow, water के फ्लो को ये, अ, अफेक्ट करते हैं, उस पर असर होता है इसका। Damaging effects on wild life, उस पानी में रहने वाले कोई भी एनिमल्स या प्लांट्स हों तो उसको, अ, उनको ख़तरा होता है इसकी वजह से। स्टॉर्म ड्रिवन वेव्स, तूफ़ानी जो लहरें होती हैं तूफ़ान की वजह से आती हैं, वो डिस्ट्रक्टिव होती हैं। उससे क्या होगा, जो टर्बाइंस और जनरेटर वगैरह सेट की होती हैं वो डैमेज हो सकते हैं। ऑलरेडी इतने एक्सपेंसिव, इतना खर्चा आता है, तो स्टॉर्म की वजह से मज़ीद उनके डैमेज होने का ख़तरा होता है। And they need strong generators, तो इस केस में फिर हमारे पास बहुत स्ट्रॉन्ग जनरेटर्स चाहिए होते हैं जो कि एक्सपेंसिव होते हैं। एंड इन काम वेदर और ऐसा वेदर हो जिसमें कोई वेव्स नहीं प्रोड्यूस हो रही, तो वेव्स नहीं बनेंगी तो कोई पावर नहीं जनरेट होगी। सो ये सब इसके डिसएडवांटेजेस हैं। Now come to page number 93, exercise question number 14. What are the advantages and disadvantages of building wind farms on land and offshore? के क्या एडवांटेजेस और क्या डिसएडवांटेजेस हैं विंड फार्म्स बनाने के on land and on offshore. So advantages ये हैं कि wind power is a clean form of energy, clean source है ये एनर्जी की, and it works best in windy areas. और ये ऐसी ही एरिया पे बेस्ट होते हैं जहाँ पे विंड होती है, जो विंडी एरियाज होते हैं, तेज़ हवाएं चलती हैं तो इनसे विंड टर्बाइंस टर्न करते हैं। तो ये एडवांटेजेस। डिसएडवांटेजेस इसके हैं कि they are expensive to build and can be damage by storm. Wind turbines का ये डिसएडवांटेज है कि इसको बनाने के लिए बहुत ज़्यादा एक्सपेंस चाहिए होता है, एक्सपेंसिव होता है और इनका डैमेज होने के चांसेस भी होते हैं। स्टॉर्म जब तूफ़ान वगैरह हो तो उससे ये डैमेज भी हो सकते हैं wind turbines. They can be noisy and danger to birds and wild life. Noisy भी हो सकते हैं, नॉइज़ पोल्यूशन कॉज करते हैं। इसके अलावा बर्ड्स और बाकी वाइल्ड लाइफ जो है इसके लिए ये डेंजरस होते हैं। सो आज का आपका होमवर्क है read the topics water power and tidal power, tidal and wave power, that's on page 86 to 87. Write and learn exercise question number 14 on your notebook. See you next time. Allah Hafiz.